एक समय की बात है, एक गाव में एक सोनू नाम का लड़का रहता था, वो अकेला रहता था, उसके मा बाप नहीं थे, पर उसकी एक बड़ी बहन थी, वो घरों में काम करके अपना घर चलाती थी सोनू रोज काम की तलास में भटकता रहता था, उसे काम नहीं मिलता था, क्योंकि वो ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था फिर एक दिन रात को एक चुड़ेल सोनू के घर का दरवाजा खटखटाती है, सोनू जब दरवाजा खोलता है तो देखता है कि उसके सामने एक चुड़ेल है, चुड़ेल को देखकर सोनू डर जाता है, तभी चुड़ेल बोलती है बेटा क्या तुम मुझे एक गलास पानी पिला सकते हो मुझे बहुत प्यास लगी है फिर सोनू चुड़ेल के पीने के लिए पानी लेने जाता है फिर सोनू चुड़ेल को पानी पीने के लिए देता है चुड़ेल पानी पीकर सोनू से बोलती है क्या बात है बेटा, तुम इतने उदास क्यों हो, क्या हुआ है तुम्हें चुडएल जी हम लोग बहुत गरीब हैं, हमारे यहां दो वक्त का खाना भी नसीब नहीं होता मैं जादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ, इसलिए मुझे कोई काम भी नहीं देता तुम बहुत ही नेक लड़के हो, इसलिए मैं तुम्हें एक जादोई उपहार देना चाहती हूँ फिर चुडएल अपने सकती से सोनु को एक तस्वीर देती है सोनु, ये लो, ये एक जादोई घर है मैं एक बहुत ही सुन्दर घर बना हुआ था तुम इस तस्वीर को अपने घर पर लगा देना अगर तुम्हें जब भी इस जादोई घर का जरूरत हो तो तुम बोल देना कि जादोई घर मुझे तुम्हारी जरूरत है तुम्हारे ऐसा बोलते ही जादोई घर तुम्हारे सामने आ जाएगा फिर तुम उस घर के अंदर जाना, तुम्हें वहाँ जरूरत का हर एक चीज देखेगा, पर तुम उसी सामान को लेना, जिसकी तुम्हें जरूरत हो, और तुम ज़्यादा लालच मत करना, अगर तुम ज़्यादा लालच किये, तु ये जादोई घर गायब हो जाएगा, ले तुम इस जादोई घर का इस्तमाल दुसरों की मदद के लिए करना, ठेक है सोनू, अब मैं यहाँ से चलती हूँ, इतना बोलकर चुडैल वहाँ से चली जाती है, सोनू तस्वीर को लेकर अपने घर के अंदर आता है, और वो अपनी बहन को सारी बात बताता है, फिर वो त तस्वीर को दिवाल पर लगा देता है, फिर अगले दिन मोनू जंगल में निकल जाता है, और फिर एक सांत और अकिला जगह पर खड़ा होता है, और बोलता है, जादोई घर मुझे तुम्हारी जरूरत है, सोनू के ऐसा कहते ही उसके सामने तस्वीर वाला जादोई घर प हर एक किस्म के अलग अलग तरह के सभी सामान वहाँ पर थे, अरे वाह यहाँ पर तो जरूरत की हर चीजे हैं, लेकिन मुझे तो घर के लिए कुछ सामान ही चाहिए, सोनू जरूरत की चीजों को लेकर अपने घर आ जाता है, और फिर जादोई घर वहाँ से गायब हो जात है, उसकी दीदी उसके हाथ में इतना सामान देखकर बहुत खुस होती है, और बोलती है, सोनू तुम्हारे पास इतना सब सामान कहां से आया, दीदी कल रात को मैंने आपसे बताया था न, कि वो चुड़ायल ने मुझे जादी घर दिया था, उसी के कारण ये सब सामान आय ठीक है सोनू, फिर एक दिन सोनू के बहन की तवियत खराब हो जाती है, दवा की दुकान पास में न होने के कारण सोनू बहुत घवरा जाता है, फिर उसे जादोई घर का याद आता है, और वो जल्दी जल्दी जंगल में जाता है, और बोलता है, हे जादोई घर मुझे त तामने आ जाता है और सोनू उसके अंदर जाता है और अपनी बहन के लिए दवा लेकर अपने घर आ जाता है फिर अच्छे दवा के कारण सोनू की बहन ठीक हो जाती है अब सोनू दूसरों की मदद भी करने लगा था सोनू को इतना खुस देखकर उसके दोस टीनू ने सोचा कि ये कोई काम धाम तो करता नहीं है फिर ये दूसरों की मदद कैसे करता है और इतना खुस कैसे रहता है ये सब सोच कर एक दिन टीनू सोनू का पीछा करता है और उसके साथ जंगल में जाता है जादूई घर मुझे तुम्हारी जरूरत है सोनू के ऐसा कहते ही जादूई घर उसके सामने प्रकट होता है सोनू जादूई घर के अंदर जाता है और वहां से बहुत सारी चीजे लेकर बाहर आता है और फिर सोनू के बाहर आते ही जादोई घर गायब हो जाता है च्छा तो सोनू हर चीजे यहां से लाता है अगली बार आने दो सोनू को मैं देखता हूँ कि उस घर में क्या है अगले दिन से टीनू जादोई घर में जाने के लिए बिल्कुल तयार था जैसे ही सोनू आता है टीनू उसके पीछे पीछे जादूई घर में जाता है घर के अंदर इतनी अच्छी अच्छी चीजों को देखकर टीनू बहुत खुस हो जाता है जैसे ही टीनू सामान को हाथ लगाया वो सामान वहां से गायब हो गया फिर सोनू को लगता है कि जादोई घर में मेरे सिवा और कोई है फिर वो पीछे मूर कर देखता है तो देखता है कि वहाँ पर टीनू भी है और जादोई घर वहाँ से गायब हो जाता है फिर टीनू और सोनू एक मैदान में खड़े होते हैं टिनू तुम घर के अंदर क्यों आए? चाहिे था तो मुझे मांग लेते, बिना पूछे तुम घर के अंदर क्यों आए? पीछे पीछे आने की क्या जरूरत थी? अब गर तो गायब हो गया, अब मैं दूसरों की मदद कैसे करूँगा? लेकिन यह कैसे हुआ? और घर कहां गा गैयब हो जाएगा तुम्ने यह क्या किया टीनू, मुझे माफ कर दो दो दोस्त, मुझे पता नहीं था, कि मेरे आने से यह जादुईघर गैयब हो जाएगा, घर के गैयब हो जाने से सोनु बहुत उदास हो गया और वह चुडैल से प्रात्ना करने लगा, तभी वही चुड सोनु के सामने आती है और सोनु से बोलती है सोनु मैं तुम्हारे काम से बहुत ही खुश थी लेकिन तुम्हारे दोस्त के आ जाने से ये जादोई घर गायव हो गया कोई बात नहीं सोनु अब तुम्हारे दोस्त को उसकी गलतियों का एहसास हो गया है तुम्हारे अंदर प्षेर से जादोए घर वापस देती हूं लेकिन तुम इसका उपयोग इस बार बहुत ही सूजबूच से करना और इसका उपयोग तुम दूसरों के भलाई के लिए करना ठीक है चुडैल जी इस बार मैं इसका सूजबूच से इस्तमाल करूंगा फिर इतना बोलकर चुडैल वहां से चली जाती है मुझे माफ कर दो सोनू हमें किसी से पूछे बिना उसके काम में दखल नहीं डालना चाहिए इतना बोलकर वे दोनों अपने घर की ओर चल देते हैं और फिर वे दोनों खुसी-खुसी रहने लगते हैं इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें किसी स भी ना पुछे से उसके काम में दखल नहीं डालना चाहिए राम्पृ नाम के गाव में रिया नाम की एक लढ़की रहती थी रिया के पिता का पिछले साल मृत्ति हो चुका था रिया के माता के सिवा सके पास कोई नहीं था रिया के घर में गरीवी बसी हुई थी उसके घर में दो वक्त के खाने का इंतजाम भी नहीं हो पाता था रिया की मा फल बेजने का काम किया करती थी रिया की मा रिया को इसकूल भेज कर फल बेजने के लिए चली जाती थी रिया के मादिन भर सड़कों पर घूम घूम कर फ़ल बेचा करती थी भी अपनी बेटी रिया का बहुत अच्छे से खयाल रखती थी राधा भले ही एक रोटी कम खा लेती थी लेकि रिया के इस्कूल भेजने और पैसे देने का पूरा काम करती थी पिर एक दिनरी आपने मा से बोलती है मा मेरी कॉपी भर चुकी है और मेरी पेंसल भी खत्म हो गई है मा मुझे एक नई कॉपी और एक नई पेंसल चाहिए ये ले 20 रुपए जा दुकान से कॉपी और पेंसल खरिद कर ला और सुनो जल्दी घर वापस लोट कर आना ठीक है मा मैं कॉपी और पेंसल खरिद कर जल्दी खर वापस आ जाओंगी इतना बोल कर रिया पैसे लेकर कॉपी और पेंसल खरिदने के लिए दुकान पर जाती है अंकल मुझे एक कॉपी और एक पेंसल दे दीजिए ठीक है ये लोग कॉपी और पेंसल रिया को कॉपी और पेंसल देकर पांच रुपई लोटा देता है रिया दुकान से कॉपी और पेंसल लेकर अपने घर की ओर चल देती है रिया अपने घर की ओर आ रही होती है, तब ही उसे रास्ते में एक बुढ़ा आदमी बिलता है बुढ़ा आदमी रिया को अपने पास बोलाता है और उससे बोलता है बेटा, मेरे भी दुकान से कुछ ले लो ना, आज मैंने सुबा से कुछ भी नहीं खाया है रिया को उस बुढ़े आदमी को देखकर उस पर दया आ जाती है उस बुढ़े आदमी की चमकती आखें दया के भीक मांग रही थी ये देखकर रिया अपना पांच रुपए उस बुढ़े आदमी को दे देती है बेटा तुम्हें इसके बदले क्या चाहिए? दादा जी आपका जो मन आप मुझे दे रेजिये ये देखकर बुढ़ हाद में अपनी दुकान से एक तकिया निकाल कर रिया को दे देता है तकिया देखने में बहुत ही सुन्दर था रिया उसे लेकर अपने घर की यो चल देती है रिया तकिया कॉपी और पेंसल को लेकर अपने घर पहुचती है राधा उसे देखकर रिया से बोलती है बेटा आ गई तुम दुकान से कॉपी और पेंसल खरिद कर जी मा मैं कॉपी और पेंसल लेकर आ गई अच्छा रिया बेटा वो बचे हुए पैसे मुझे दो मैंने उस बचे हुए पैसे से तकिया खरीद लिया पर क्यूं तुम्हें पता है न बेटा हम अभी इस तरह से खर्च नहीं कर सकते मां हम लोगों के पास तकिया नहीं था इसलिए मैं तकिया खरीद लिया मां मुझे माफ कर दीजिये चलो कोई बात नहीं अगली बार से तुम ध्यान रखना हम लोगों को फाल्तु खर्च नहीं करना है ठीक है न रिया ठीक है मां मैं अगली बार से ध्यान रखंगी रिया की मां आज थोड़ी चिंतित थी क्योंकि उन्होंने रिया के स्कूल की 6 महिने की फीस नहीं जमा की थी अगर वो इस बार रिया की फीस नहीं जमा की तो रिया को स्कूल से निकाल दिया जाएगा फिर रिया की मा अपने मन में सोचती है अब मैं क्या करूँ मेरे पास तो उतने पैसे भी नहीं है कि मैं रिया की स्कूल की फीस जमा कर पाऊं घर में बस 800 रुपए ही बचे हैं अब मैं रिया की पूरी फीस कैसे जमा कर पाऊंगी उसमें तो उसकी पूरी फीस भी नहीं जमा हो पाएगी रिया की माँ सोचती हैं कि मैं उतने पैसे देकर टीचर को मनाने की कोशिस करूंगी और बाकी के पैसे दुसरे हपते देने के लिए बोल दूंगी फिर उस दिन रात को रिया सोते वक्त उस बुढ़े की दी हुई तक ये परसर रख कर सोती है और अपने मन में सोचती है हे भगवान मा के पास तो उतने पैसे भी नहीं है कि वो मेरी फीज जमा कर पाएं अब हम लोग क्या करेंगे कास कुछ ऐसा होता कि हम लोगों के पास खुब धेर सारे पैसे होते फिर मा मेरे स्कूल की पूरी फीज जमा कर पाती और हम लोगों को खाने की कमी कभी भी नहीं होती अगली दिन सुबह होने पर अरे ये क्या रिया मेरे पास तो सिर्फ 800 ही रुपए थे यहाँ पर 2000 रुपए कहां से आ गए मा मुझे नहीं पता कि आपके पास 2000 रुपए कहां से आ गए रिया अभी तुम्हेने कल ही देखे थे कि हम लोगों के पास सिर्फ आठ सवी रुपय थे मा मुझे नहीं पता है चलो कोई बात नहीं रिया बेटा अब हम लोगों को टीचर के सामने हाथ फैलाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी फिर रिया के मा रिया के साथ उसकी स्कूल में फिज जमा करने के लिए जाती है फिर रिया के मा रिया के स्कूल की पूरी फिज जमा करती है फिर रिया और उसकी मा खुशी खुशी अपने घर की तरफ चल देती है जब रिया और उसकी माँ घर वापस आ रही थी, तभी रास्ते में उन्हें सबजी की दुकान दिखाई देती है रिया चलो आज हम लोग सबजी खरीद लेते हैं, हम लोगों को सबजी खाए बहुत दिन हो चुके हैं ठीक है माँ सबजी खरीद लीजिए, फिर रिया और उसकी माँ सबजी खरीद कर वापस खर चली आती हैं, फिर रात होने पर रिया फिर से उस तक ये परसर रख कर सोचती है कास मेरी माँ को फल खरीदने के लिए बाजार नहीं जाना पड़ता, तो कितना अच्छा होता फिर अगले दिन सुबा होने पर रिया की मा रिया से बोलती है, रिया बेटा कल तुम फल खरीदने गई थी क्या, नहीं मा मैं तो कल फल खरीदने के लिए नहीं गई थी, तो इतने सारे फल कौन ला दिया, ये हो क्या रहा है इस घर में, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ की इतने सारे फल कौन ला दिया, उस दिन उतने सारे पैसे और इस दिन फल हमारी मदद कौन करता है, फिर रिया को लगने लगता है कि मैं उस तकी वेसर रखकर जो भी मांगती हूँ, मेरी इच्छा पूरी हो जाती है, जरूर इस तकी में ही कुछ गड़बड है, जब मैं उस दिन मा को फिस जमा करने के लिए पैसे मांगी थी, तब मा के पास 2000 रुपए और आ गए थे। और कल रात को मैं सोने से पहले यही बोली थी, कि मा को फल खरिदने के लिए बाजा न जाना पड़े। बिल्कुल वैसा ही हुआ, जैसा मैं कल रात को सोने से पहले सोची थी, मुझे तो लगता है कि यह तक यह जादु ही है आज रात को मैं जरूर पता लगा कर रहोंगी कि यह तक यह जादु है या नहीं। पिर रात होने पर रिया उस तकीय से बोलती है, कास मेरे घर में एक फ्रीज आ जाए, फिर अगले देन सूबा होने पर, रिया देखती है कि मेरे घर में एक सुन्दर सा फ्रीज है, ये देख कर रिया बिल्कुल हैरान हो जाती है, हाँ, ये तो सचमुच इस चादूई तकीय क की वज़ा से हो रहा है मुझे ये बात मां को बतानी होगी मा ये तक्या जादो हीता है जो उस दिन मुझे बोढ़ा ji दिया था मुझे लगता है कि वह सकती हो रिया जा providing तक्या है फिर रिया अपने मा को पूरी बात बताती है ये सुनकर उसकी मा बोलती है साबास रिया बेटा मुझे लगता है कि ये सब उस बुढ़े आदमे की ही कृपा है जिससे आज हम लोग इतने अमीर बन चुके हैं और उसकी मा को किसी भी चीच की कमी नहीं रही और वी द कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें जितना हो सके उतना दुसरों की मदद करने चाहिए रूपे मदद करने से ही हमारी मदद होती है